नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। straightzero में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, भारत सरकार ने जीडीपी के जो डाटा हैं उनको रिलीज़ कर दिया है। जीडीपी की रिपोर्ट रिलीज़ हो चुकी है और जीडीपी की रिपोर्ट प्रतिवर्ष जो जारी करता है वो करता है इंडियन का भारतीय एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है national statistical office. National statistical office प्रतिवर्ष for Q N one and F Y twenty one के तहत, यानी प्रति वर्ष यो कोटा वन और कोटा टू के माध्यम से एक जीडीपी रिलीज़ करता है, जिसमें पूरे वर्ष का, पूरे साल का जो डीडीपी, जीडीपी का खाता है, यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का जो खाता है वो उसमें रिलीज़ होता है। और जनरली उसमें बताया जाता है कि किन किन क्षेत्रों में भारत की अर्थव्यवस्था डाउन हो रही है, भारत की अर्थव्यवस्था अप हो रही है, इस तरीके से इसमें बताया जाता है। दोस्तों, इस बार के आंकड़े काफ़ी चिंताजनक हैं, क्योंकि इस बार पहली बार एक चीज़ सामने देखने को मिली है कि जो हमारा कृषि क्षेत्र है वो अप जा रहा है और इंडस्ट्रियल और जो शहरी अर्बन क्षेत्र है वो यहाँ पे नीचे जा रहा है। यानी अगर हम सिंपल लैंग्वेज में कहें तो कृषि से जो होने वाली हमें प्रॉफिट है भारत देश को, भारत सरकार को, वो यहाँ पे ज़्यादा है और इंडस्ट्रियल क्षेत्र में प्रॉफिट हमें यहाँ पे बहुत कम होता है। दोस्तों, मैं आपके सामने एक डाटा प्रस्तुत कर रहा हूँ, इसमें आप देख पा रहे होंगे जो एग्रीकल्चर क्षेत्र है वो यहाँ पे ग्रो अप कर रहा है 3.4 प्रतिशत की रेट से। आप देख सकते हो कि किस तरीके से एग्रीकल्चर क्षेत्र हमारा आगे है और हम विभिन्न विभिन्न प्रकार की फसलें, भिन्न भिन्न तरीके के यहाँ पे चीज़ों को उगाते हैं, जिससे हमारी एग्रीकल्चर काफ़ी यहाँ पे बूस्टअप होती है। लेकिन किन किन्हीं स्थानों पर हमें ऐसा प्रतीत होता है कि शायद हम किसानों के साथ या जो भारत सरकार है वो किसानों के साथ सही तरीके से जस्टिफिकेशन नहीं कर रही है। लेकिन फिर भी भारत की जो एग्रीकल्चर है, भारत की जो कृषि प्रधान देश है भारत, उसमें काफ़ी यहाँ पे बहुत बड़ा योगदान है और वही एग्रीकल्चर आज भारत की अर्थव्यवस्था को एक मेंटेन किए हुए है। लेकिन शायद अभी ऐसा लग रहा है कि अब वो मेंटेन से भी नीचे जा रही है। दोस्तों, कोरोना काल बहुत ज़्यादा यहाँ पे खतरनाक है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है और ऐसा दोस्तों कई सालों से हमें देखने को मिला है कि भारत की अर्थव्यवस्था माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन प्रतिशत नीचे गिर चुकी है। यानी बहुत ज़्यादा चिंता का विषय है, बहुत ज़्यादा चिंतित होने की बात है। दोस्तों, नेक्स्ट आप देखते होंगे इंडस्ट्री का जो क्षेत्र है दोस्तों, चाहे हमारा इंडस्ट्रियल क्षेत्र जैसे कि हम कई प्रकार की औद्योगिक लगाते हैं, आईटी सेक्टर लगाते हैं, मैन्युफैक्चर सेक्टर लगाते हैं, तो इंडस्ट्री में हम ज़्यादातर देखें तो माइनस थ्री पॉइंट एट यानी 38.1 प्रतिशत का जो रेट है वो यहाँ पे डाउन चल रहा है। उसी प्रकार से जब हम चीज़ों को मैन्युफैक्चर करते हैं, चीज़ों को बनाते हैं, चूँकि दोस्तों कई चीज़ें ऐसी होती हैं कि हम दूसरे देशों से आयात करते हैं फिर उनको यहाँ पे मैन्युफैक्चर करते हैं, जैसे like mobile phone. Mobile phone को हम एक बना बनाए लेते हैं, यानी उसको उसको बना बना के हम उसकी चीज़ों को समझते हैं, सोचते हैं, उसके बाद फिर अपने भारत देश में उसको मैन्युफैक्चर करना चालू करते हैं। मैन्युफैक्चरिंग के साथ साथ जो असेंबलिंग का भी काम है वो भी हम एक लेवल पर करते हैं। दोस्तों इसमें भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे गिरावट है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे हमें कमी देखने को मिली है। Minus thirty nine point three प्रतिशत की गिरावट मैन्युफैक्चरिंग सेंटर में, सेक्टर में हमें देखने को मिली है। उसी प्रकार से अगर हम सर्विस सेक्टर की बात करें, एक, एक मैनेजमेंट सेक्टर की बात करें, उसमें भी हमें काफ़ी यहाँ गिरावट देखने को मिली है। माइनस ट्वेंटी पॉइंट सिक्स प्रतिशत की जो रेट है वो हमें सर्विस सेक्टर में देखने को मिली है। अगर हम ट्रेड एंड होटल्स की बात करें तो माइनस फोर्टी सेवन प्रतिशत की रेट उसमें भी हमें डाउन देखने को मिली है। दोस्तों हम कोई चीज़ जब आयात करते हैं किसी कंट्री से तो उस पर हमें एक शुल्क देना पड़ता है। उस शुल्क का जितना प्रतिशत हमें देना पड़ता है उसका प्रॉफिट हमें बहुत कम हो रहा है, क्योंकि कोरोना काल है। भाई अगर किसी व्यक्ति ने किसी दुकानदार से कुछ सामान खरीदा, सपोज that shoes खरीदे, अब वो शूज़ जो खरीदा है उसका जो प्रॉफिट एक है वो कहीं ना कहीं उसकी जगह पे नहीं पहुंच पा रहा है, और जो कॉमन मैन है या जो आम इंसान है उसकी जो जॉब्स हैं, उसकी जो नौकरी है या उसका जो मेन धंधा है दोस्तों वो यहाँ पे डाउन हो गया है। सपोज that आप किसी सड़क पे निकलते हो, आप सड़क पे निकलने के बाद आपके जो जूता पॉलिश करने वाला व्यक्ति या पर्सन है, चूंकि वो तो बेरोजगार हो चुका है, उसका जो कारोबार है, उसका जो धंधा है वो तो डाउन चला गया है। तो इससे काफ़ी ज़्यादा भारत की जो अर्थव्यवस्था उसमें लघु उद्योगों का बहुत बड़ा यहाँ पे योगदान है। हमें इस चीज़ का बहुत अच्छे से ख्याल रखना चाहिए कि देश की अर्थव्यवस्था तभी बूस्टअप होती है जब छोटी-छोटी चीज़ें मिलकर के एक बड़ा सिस्टम, एक बड़ा एक हब वहाँ पे तैयार होता है, तब जाके हमें एक ग्रोथ देखने को मिलती है किसी देश या फिर किसी आ, स्टेट में। उसी प्रकार से दोस्तों आ, quota Q one and F Y twenty three के तहत जीडीपी का twenty, twenty two twenty one प्रतिशत का जो रेट है वो हमें इस फील्ड में देखने को मिलता है। उसी प्रकार से जैसा कि मैंने आपको बताया कि एग्रीकल्चर रेटिंग काफ़ी यहाँ पे हाई है, यानी हम कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर की जो ग्रोथ की रेट है वो 3.4 प्रतिशत, और जिसकी वजह से हमारा जो जीडीपी का ग्रोथ लेवल है वो काफ़ी हम एक कह सकते हैं कि एक जर्जर अवस्था में है, लेकिन बहुत ज़्यादा यहाँ पे डाउनफॉल हो रहा है या डाउनफॉल उसको नीचे जा रहा है। तो इस तरीके से जो एनएसओ ने ये रिपोर्ट जारी की है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा चिंता का विषय है। हमारे के जो इंडस्ट्री है, ऑर्गेनाइजेशन है, मैन्युफैक्चरिंग सेंटर है, सेक्टर है, सर्विसेज हैं, वो यहाँ पे डाउन हो रहे हैं। लघु उद्योग बहुत ज़्यादा कम होते जा रहे हैं और जो बड़े उद्योग हैं, इंडस्ट्री उद्योग है, वो यहाँ पे हाई होते जा रहे हैं। दोस्तों इस चीज़ का एक और नेगेटिव पॉइंट निकल के आता है कि इसका जो फ़ायदा है, अब कोरोना काल जब जैसे ही ख़त्म होगा या समाप्त होगा कभी ना कभी तो निश्चित रूप से होगा, तब इस समय होगा क्या कि कई जो विदेशी कंपनियां हैं वो यहाँ पे हर एक देश में जाकर के अपना एक सिस्टम जनरेट करेंगी और उस जनरेटिंग सिस्टम से खुद की जीडीपी इंक्रीज होगी। और खुद भाई जैसे अपने यहाँ पे सिंपल सा समझें कि अपने यहाँ पे अभी गूगल ने टेन मिलियन का इन्वेस्ट किया, अमेज़ॉन ने भी इन्वेस्ट किया और फेसबुक ने जियो के साथ कोलैबोरेट करके उसमें इन्वेस्ट किया, तो उनके लिए तो एक एक मौका है, उनके लिए तो एक यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे एक अच्छा पॉइंट निकल के आता है कि चलो भैया ठीक है, इस देश को ये ज़रूरत है तो हम वो चीज़ प्रोवाइड कर देंगे। लेकिन जिस तरीके से ये मोनोपोली क्रिएट करेंगे या जिस तरीके से चीज़ों को समझेंगे, उससे हमारे भारत देश को बहुत कम यहाँ पे लाभ होने वाला है, क्योंकि जो जीडीपी का रेशो देखा जाता है वो अपने देश की हुई जो ग्रोथ है या अपने देश की जो जितने भी सर्विस सेंटर हैं, जितने भी मैन्युफैक्चरिंग हब हैं, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, सर्विस सेंटर हो या फिर कोई उद्योग हो, इंडस्ट्री हो, उससे जो निकलने वाला पैसा है, उससे जो निकलने वाला रेवेन्यू है, वो सभी मिलाकर के एक वर्ष में हम निर्धारित करते हैं, तब जाके वो वहाँ पे जीडीपी हमें देखने को मिलती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप सब इस वीडियो को ज़रूर समझे होंगे और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, फ्रेंडों के साथ भी आप शेयर कर सकते हो। Thank you.